जंडर्मन, जम्मू से मीरपूर जाने वाली ट्रेन आदे घंटे में चलने वाली है, आप सबसे नवेदन है कि आपना अपना स्थान ग्रहन करें। इंडियन एरलाइन्स फ्लाइटू कोटली। ऐसा होगा और ऐसा होके रहेगा अपने दिमाग में से शक्तू निकाल दो। मौसम बदल गया, सोच बदल गई, हम सब एक होगा है। और हम सब अच्छी से जानते हैं, उनमें क्या-क्या तकलीफे नहीं उठाई, क्या-क्या नहीं हुआ, क्या-क्या जलम नहीं ढाई गए। लेकिन एक बात हम कभी नहीं भूल सकते हैं, कि हमारे बजर्गों ने, हमें जिन्दा देखने के लिए, हमें खुशार देखने के लिए, हमें आज के दिन एक होने के लिए अपनी कुर्बानी दी है। यह हम कभी नहीं भूल सकते हैं, वहां से आने के बाद भी, उनके बच्चों की स्ट्रगल खत्म नहीं हुई, मेहनत की, मशक्कत की, अपने हिस्से की जमीन आज तक धूलते रहे, लेकिन नाम मिला, बियो धेके, तकलीफ वाला है, लेकिन खबराएं नहीं, आज सब के सामने सीना ठोक कर खड़े हैं, कि हाँ हम भी वो लोग हैं, हम ने फेस किया हर मुकाबले को, यहीं होना चाहिए था, किताबों में लिखा गया, कहा गया, बहुत कुछ, अगर मैं आपसे कहूँ, कलम ने लिखा था, यह धर्ती उसी की है, कलम ने लिखा था, यह धर्ती उसी की है, जो जुल्म के मौसमों में, खुले आसमान के तले, अपनी धर्ती पर अपना लओ बहाए, कलम में लिखा था, यह धर्ती उसी की है, लेकिन यह सब कहने से, सुनने से, असान नहीं है कि जो आपके अंदर 30 है, वो खत्म हो जाए, और खत्म होने में नहीं चाहिए, मैं पूछना चाहूँगा, वीरपूर हो, कोटली हो, किसने हक दिया था, मेरी गलियां चीनने का, किसने हक दिया था, वो मेरी खत्ती मीठी गोलियों चीनने का, किसने हक दिया था, मेरा साइकाई चीनने का, ये मेरे हक चीने है आपने, मैं दुनिया के किसी ही कोड़ में बच जाओं, बड़ी से बड़ी इमारत पर रहूं, लेकिन मेरी मीरपूर की कल्वी, मेरे खून के अंदर है, कभी नहीं बूल सकते हैं, लेकिन कमाल की बात है कि आज हम सब एक ही शिप में सवार हैं, सब की तकलीफे एक जैसी हैं, फिर भी एक दूसरे को देखके खुश हैं हम लोग, अमरे एक होने का समय आ गया है, अब वो दिन दूर नहीं हैं, जब जम्मू से अवाज लगने वाली है, लेडिज और जंडर्मन, जम्मू से मीरपूर जाने वाली ट्रेन आदे घंटे में चलने वाली है, आप सब से नवेदन है कि आपना अपना स्थान ग्रहन करें, इंडियन एर लाइस फ्लाइ टू कोटली, ऐसा होगा, और ऐसा हो के रहेगा, अपने दिमाग में से शक को निकाल दो, मौसम बनल गया, सोच बनल गए, हम सब एक हो गए, और हम साब अच्छी तरह जानते हैं, अपसे बच्छी तरह से जानते हैं, ना किसी दोस्त से, ना किसी दिलनशी से निकलेगा, हमारे भाओं का काड़ा हमी से निकलेगा, खुश रहो, आबाद रहो, बस एक साथ रहो, यह बहुत जरूरी है हम सब के लिए, हमारा साथ रहना बहुत जरूरी है, बहुत बहुत शुपकामना इसके साथ जो हस्तियां जुरी हैं, जिन्होंने आज हम सभको, हम भिछुनियों को मिला दिया हम सभको एक तुसरे के सामने कर दिया मैं हम उनको बहुत-бहुत परनाम बहुत बनवार कहता हूं सभको बहुत-बहूत शुपकामना हैं भारत मात्या के बारत मात्या के नमन करें इस मात्री भूमी को नमन करें आकाश को बनिदानों की प्रिष्ट भूमी पर